नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अजिंक्य, आप सभी का स्वागत करता हूं Truck Talks के इस नए एपिसोड में। आज की वीडियो में फिर एक बार हम जानने वाले हैं कमर्शियल व्हीकल्स के Sales report के बारे में, यानी कि नवंबर 2022 में किस कंपनी ने कितनी गाड़ियां बेची है। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में कि Tata Motors, Volvo Eicher commercial vehicles, Ashok Leyland, Mahindra और maruti suzuki Commercial के कितनी गाड़ियां बिकी है। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं दोस्तों। शुरुआत करते हैं Tata Motors से। Tata Motors के सीवीबीयू यानी कि कमर्शियल व्हीकल बिजनेस यूनिट की बात करें तो एमएनएचसीवी यानी कि medium and heavy commercial vehicles के सेगमेंट में 8,879 यूनिट्स की बिक्री हुई है। आईएलसीवी यानी कि intermediate and light commercial vehicles में 3,462 यूनिट्स की बिक्री हुई है। पैसेंजर कैरियर्स जिसमें बसेस और वैन शामिल होती है उसमें 2,041 यूनिट्स की बिक्री हुई है। साथ ही में स्मॉल कमर्शियल व्हीकल्स और पिकअप्स को मिलाकर 13,048 यूनिट्स की बिक्री हुई है। तो डोमेस्टिक मार्केट में कमर्शियल व्हीकल्स का टोटल हो जाता है 27,430 यूनिट्स का। साथ ही में 1,623 यूनिट्स एक्सपोर्ट हुई है। बात करें पैसेंजर व्हीकल बिजनेस यूनिट की तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और आईसी इंजन व्हीकल्स यानी कि डीजल, पेट्रोल, सीएनजी व्हीकल्स को मिलाकर टोटल 46,037 यूनिट्स की बिक्री हुई है। तो डोमेस्टिक मार्केट में Tata Motors के पैसेंजर व्हीकल्स और कमर्शियल व्हीकल्स को मिलाकर टोटल सेल्स हुआ है 73,467 यूनिट्स का। दोस्तों आइए बढ़ते हैं दूसरी कंपनी की ओर जिसका नाम है वीईसीवी यानी कि Volvo Eicher commercial vehicles. Eicher की बात करें तो डोमेस्टिक मार्केट में एलएमडी यानी कि light and medium duty trucks में 2526 यूनिट्स की बिक्री हुई है। हेवी ड्यूटी Trucks में 1319 यूनिट्स की बिक्री हुई है। एलएमडी बसेस में 498 यूनिट्स की बिक्री हुई है और एचडी बसेस में 140 यूनिट्स की बिक्री हुई है। तो डोमेस्टिक मार्केट में eicher का टोटल हो जाता है 4483 यूनिट्स का। साथ ही में 237 यूनिट्स एक्सपोर्ट हुई है जिसमें एलएमडी Trucks, एचडी Trucks और बसेस शामिल है। दोस्तों बात करें Volvo Trucks and buses की तो नवंबर 2022 में 183 यूनिट्स की बिक्री हुई है। तो दोस्तों Volvo Eicher कमर्शियल व्हीकल्स का नवंबर महीने में टोटल हो जाता है 4903 यूनिट्स का। आइए बढ़ते हैं अगली कंपनी की ओर जिसका नाम है ashok leyland. Ashok Leyland के एमएनएचसीवी यानी कि medium and heavy commercial vehicles के Trucks एंड Buses को मिलाकर 9474 यूनिट्स की बिक्री हुई है और एलसीवी यानी कि लाइट कमर्शियल व्हीकल्स में 5087 यूनिट्स की बिक्री हुई है जिसमें टोटल हो जाता है 14,561 यूनिट्स का। दोस्तों ये जो फिगर है ये डोमेस्टिक और एक्सपोर्ट्स को मिलाकर है। डोमेस्टिक मार्केट की बात करें तो ashok leyland का नवंबर 2022 में सभी गाड़ियों को मिलाकर टोटल हो जाता है 13,654 यूनिट्स का। आइए बढ़ते हैं अगली कंपनी की ओर जिसका नाम है mahindra. Mahindra के एलसीवी यानी कि लाइट कमर्शियल व्हीकल 2 टन के नीचे वाले सेगमेंट में 2643 यूनिट्स की बिक्री हुई है। लाइट कमर्शियल व्हीकल्स 2 टन से 3.5 टन तक के बीच में 16,193 यूनिट्स की बिक्री हुई है। 3.5 टन के ऊपर वाली एलसीवी और एमएनएचसीवी को मिलाकर 755 यूनिट्स की बिक्री हुई है। साथ ही में इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर्स और नॉर्मल थ्री व्हीलर्स को मिलाकर 5198 यूनिट्स की बिक्री हुई है।
साथ ही में महिंद्रा के पैसेंजर व्हीकल्स यानी कि कार्स, वैन्स, एसयूवीज की जो है नवंबर 2022 में 30,392 यूनिट्स की बिक्री हुई है दोस्तों। साथ ही में 3,122 यूनिट्स एक्सपोर्ट भी हुए हैं। साथ ही में बात करें Maruti Suzuki Commercial जिसकी एक गाड़ी आती है एलसीवी सुपर कैरी, उसके नवंबर 2022 में 2660 यूनिट्स की बिक्री हुई है दोस्तों। तो दोस्तों ये था नवंबर 2022 का truck talks का एक कमर्शियल व्हीकल Sales report का छोटा सा वीडियो। ऐसी वीडियो हर महीने देखने के लिए truck talks को सब्सक्राइब करना ना भूलना और इस वीडियो का लाइक बटन भी दबा दीजिएगा दोस्तों। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए AAA Diecast and Vlogs Truck Talks, spreading all the love about trucks. जय हिंद।